अश्राम लेकुम एंड विलकुम तो माई चैनल एचे एसिस्टेंस डियर स्टूरेंट्स जैसे कि आप जानते हैं कि इलामाइक पॉल उपन युनिवस्टी अपने स्वेस्टर टर्मिनल एक्जाम ओटम 2020 अप्लोड कर चुकी है पेपर्स रिस्पेक्टिव रोल नंबर्स के आप अपने पेपर्स डाउनलोड कर सकते हैं आज जो कोड में आपके साथ डिसक्स करने लगी हूँ वह है कॉस्ट अकाउंटिंग का कोड 462 किस तरह से आपने इन कुस्टिंस को सॉल्ट करना है किस तरह से आपने अटेम्ट करना है कौन से फॉर्मुला यूज होंगे कम्प्लीट डिटेल के साथ मैं आपको बताने जारी हूँ इस वीडियो में पर उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो कार्णी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक करना न भूलीगा So dear students, सबसे पहले discuss कर लेते हैं कि क्या instructions यूनिवर्सटी ने दी हैं आपके paper solve करने के हवाले से So the top most instructions आप सबसे पहली बात तो है कि आपने whole paper अपने words में लिखना है पूरे paper को आपने अपने words में करना है, आपने कहीं से भी copy paste नहीं करना अगर आप कहीं से कोई information लेते भी है help के लिए तो उसको आपने words में convert करना है उसके बाद number two thing कि आपने तमाम questions को attempt करना है number three आपने बहुत lengthy lengthy answers नहीं लिखने, to the point working करनी है कोशिश करें, headings के साथ काम करें, 600 से 800 words के दर्म्यान आपका answer होना चाहिए उसके बाद next point आजाता है, कि आपने किस तरहां से अपने paper को attempt करना है आपने कोई भी white sheets लेनी है, white sheets पे आपने अपना roll number, name और signature करना है और हर page पे ऐसा ही करना है, और full आपने जो paper attempt करना है, उसकी numbering भी दे दीजेगा हर page की इसके लाबा आपने ये अपने salt papers जो है अपने tutor को by post भेजने हैं, receipt संभाल के रखनी है, for future use और submission 20 जून से पहले पहले करनी है कोशिश करें के चुनके आपके papers आज 5 जून को upload हो चुके हुए हैं, तो आप कम से कम भी 10 से 15 तक इने tutors को post कर दें आप discuss कर लेते हैं questions जो 462 cost accounting के आपके paper में हैं, सबसे पहला question है, what information provided by a variable costing income statement is used in computing the break even point is this information on absorption costing income statement, explain your answer सबसे पहले आपने क्या करना है, कि जो information provide की जाती है, variable costing की तर से, वो किस तरहां से use होती है, break even point के लिए यह आप explain करेंगे, ठीक है, कोशिश करेंगे, 300 तक अलफाज में यह चीज़ आप explain कर दें और उसके बाद इसी question का जो दूसरा part है, कि क्या यह information, absorption costing income statement पे असर अंदास होती है, यह नहीं होती और अगर होती है, किस तरहां से असर अंदास होती है, और अगर नहीं होती, तो क्यों नहीं होती, इन तमाम चीज़ों का आपने reason लिखना है reasoning के साथ आप अपने questions को solve करेंगे, तो आपके बहुत अच्छे marks आएंगे, इन्शाल्ला उसके बाद question no. 2 को देख लें अब इस question को solve करने के दो तरीके है, पहला तरीका तो ये कि आप सबसे पहले job order costing system को define करें, उसकी suitability लिखें, advantages लिखें और disadvantages को discuss करें उसके बाद process costing system को लिखें, उसकी heading दें, फिर suitability, advantages और disadvantages को लिखें दूसा तरीका इसका ये है कि एक ही बाद आप table बना लें और उस table में job order costing or process costing system को आप vertically लिखें और बाद की तीनों चीजें उसकी suitability, advantages और disadvantages को साथ साथ compare करते जाएं, दोनों तरीके ही भी तरीन है, जिस तरीके से भी आप solve कर लें, उसके बाद आपका question number 3 जो है अब आपने करना क्या है, आपको तीन पार्ट दे दिये, चार पार्ट दे दिये गे question के, चारो पार्ट को आपने इस तरहां से explain करना है, कि पूरी details कवर हो जाए, सबसे पहले पार्ट में आपने क्या करना है, कि ये timber 2 वेबसाइट पे विजिट करना है, और वहाँ जा के उसी वेबसाइट पे आपने एक बैग को design करना है, अब जाहिर है, आप ये assignments written form में कर रहे हैं, आपके लिए ये चीज़ करना मुश्किल होगा, इसके कोई भी अपनी imagination से कोई भी बैग को design करने, ठीक है, जिसना thank you bags होते हैं, या कोई भी इसनहाँ कोई भी बैग किसी भी logo के साथ design करने, और उसके बाद फिर आप compare करें कि इसकी कितनी price होनी चाहिए market में, उसी तरह के कोई जो similar bags इस वक मौजूद हो market में, ठीक है, उसके बाद part 2 में आपने क्या करना है, कि Timber 2, why would Timber 2 be able to produce custom made messenger bags for almost the same cost as mass produced ones, अब आपने ये बताने हैं कि जो इसकी costing आई है, वो similar क्यों है उन custom made bags की निजबद और क्या reason है, ठीक है, वो आप explain कर देंगे, उसके बाद question number 3 का part C है, would you expect the quality of the custom produced messenger bags to be higher or lower? अच्छा, अब जो आपने बराए हैं bags, आपको क्या लगता है, कि यह अगर branded company है, proper Sanfres को company है, तो इसका क्या अच्छे होंगे bags या same होंगे जैसे कि दूसरे bags होते हैं, क्या reason है, क्या justification है, इसकी वो आप explain करेंगे, इसी का last part जो है, वो आपने बताना है, कि जो आपने bags बनाए हैं, वो क्यों high profit margin देते हैं, ठीक है, वो किस तरहां से जदा profitable हैं और किस तरहां से वो जदा useful हैं, इसी के साथ hopefully आपको assignment clear होगी, कि आपका paper clear होगा, आपने किस तरहां से solve करना है, और कैसे आपने details देनी हैं, answers की, कौन-कौन से headings यूज़ करनी है, तो hope so, यापके लिए helpful रही होगी video, thank you for watching my channel, and don't forget to subscribe, stay tuned, Allah Aftars.